चाहिए इसके पीछे BJP का बड़े नेता का हुमक है इसलिए वो इस तरीके से जो बयान बाजी करने के लिए उनका हुमक जो गेरा है उसके खिले अपला गतार लड़ेंगे बैटेंगे नहीं है बट इनको समझना चाहिए नरेंद्रा मोधी जी उस समय में भी इस्ट इंडिय कंपनी का उकुमत चलता था अभी वेस्ट इंडिया कंपनी का उकुमत चल रहा है राहूल गांदी जी कितने भी आप लोग कोशिश करो एक ऐसा नेता है जो इस देश को जोडने के लिए मोबत का दागे में जोडने के लिए साड़े चार अजार किलो मिटर किया पधियात् अभी वाले रावुल जी चल रहे थे थभी जल रहा है अभी पार्लीमेंट में आवास उटा रहे थभी जल रहा है इनका आदत है इनका खुन के अंदर है ये बीजेपी नया फिट्टू को आगे और जवाब देंगे यूद कांगरे चुप नहीं रहांगे देश बर फिट पे उत्रेगा मोदी का फिट्टू का पिट्टू की अपिट्टू की अपिट्टू सरी अथिष्ट्व जार जास दारए दिली से जाकेंद्रे मंत्री रवनीट बिक्तू के राहुल गारली पर दिये बयान पर अब सियासी गमस्तान चुरू हो गया है और कॉंग्रेस ने रवनीत बिटू के बयान पर हंगामा किया है हाथ में पोस्टर उनकी खिलाफ लिए आप देख सकते हैं और राहूल गांधी के समर्थन में आगजनी भी की जा रही है यह पुतलद है यहां किया जा रहा ह और BJP पर निशाना साधा जा रहा है और कहा जा रहा है कि BJP जलती है राहूल गांधी नफरत की बाजार में मुखबत की दुकान लगाने आये हैं इस बात कभी जिकर यहां लोगों की तरफ से किया जा रहाू है और यह देखिये कैसे आगजनी और घुसा आक्रोश निकल कर अब सामने आ रहा है कॉंग्रेस के जितने भी समर्थक हैं केंद्रे मंत्री रवनीत बिट्टू के राहूल गाने पर दिये बयान पर सियासी घमस्तान शुरू हो गया है तो यह तस्वीर आपको दिखा रही है राजधानी से जह आप देख सकते हैं गुस्टा और आक्रोश औ इतना जादा गुसा और आक्रोश की हाँ पर बैरिगेटिंग लगाने पड़ी है बैरिगेटिंग के जारे पूरे जो जिस्थिती है उस पर नजर बनी हुई है उसे कंट्रोल में किया जा रहा है कोशिश की जा रही है कि माहौल खराब जादा ना हो और उन्हें वापस से भेजा जा रहा है कि इस तरह गुसा और आक्रोश करने से कुछ नहीं होगा बलकि इस चीज़ को बंद कर दिया जाए लेकिन अभी प्रदर्शनकारी मानने को तैयार बिल्कुल भी नहीं है यह दिली की तस्वीर आप देख रहे हैं गुसा और आक्रोश बयान को लेकर और अब इसके बाद खमसान छिड़ गया है करता है